Be Confident and Relax इसका कहने के मतलब है यह पहली टिप्स है इसमें क्या होता है ट्रेनर जो साथ में बैठा रहता आपके जब आप एक्जाम देने के लिए जाते हैं ड्राइविंग का तो आपको देखता है आप रिलेक्स हैं कि नहीं आप कहीं घबरा तो नहीं रहा है इसलिए आपका Confidence होना बहुत जरूरी है आपके अंदर आप Confidence रहिए और रिलेक्स होके गाड़ी चलाइए कोई Tension नहीं होगी ट्रेनर वही समझागा कि हाँ आप सही है अब दूसरा Point क्या है Maintenance Speed जो लिखा हुए है दूसरा Point आपके Tips यही रहेगी कि आपको Speed का पूरा ध्यान रखना है इसमें यह नहीं कि आप 100 की Speed में गाड़ी चलाएं यहां पर बोर्ड लगे हुए रहते हैं हर जगा पर लगे हुए हैं जहां 60 का बोर्ड भी लगा रहता है असी का भी बूड लगा रहता है बट डिपेंड करता है कि रस्ता कौन सा है कि इस परकार का हाईवे है तो जरूर Speed को भी मेंटें रखेगा ताकि जो साथ में बैठा हुआ ट्रेनर है उस शिश को देख पाए आप सही तरीके से गाड़ी चला भी रहे कि नहीं अब तीसरा क्या है जज्जमेंट जज्जमेंट करना बहुत ही जरूरी है अब कि इस शिश का जज्जमेंट कह रहे हैं वो मा लिए हम लोग गाड़ी चला रहे है हमारे राइट साइड में कोई गारी आ रही है कि लेफ साइड में कोई गारी आ रही है कि नहीं इस चीश का जज्जमेंट करना बहुत जरूरी है जज्जमेंट कैसे होगा जो साइड मिरर होते हैं इंसाइड मीरर के थूँ या लेफ साइड या राइट साइड देखना जरूरी है अब चौता पॉइंट क्या है लेंड चेंज अब लेंड चेंज कहने का मतलब क्या होता है जब माली हम किसी साइड रोड से आ रहे हैं और हाईवी में अटैच होना है हम लोग को अब चौता क्या है ओवर्टेकिंग ओवर्टेकिंग में क्या रहता है सिंपल सी बात है ओवर्टेकिंग का सबको अलमस्ट पता ही है ओवर्टेकिंग में जब भी जो यू एई का रूर रहता है उसमें ओवर्टेक सदा ही लेफ साइड से लिया जाता है ओवर्टे करके सेम उसी रूट में दुबारा आना रहता है अब देखे यहाँ पे अगर कोई गाड़ी स्लो चलिए इसका मतलब भी निए उसके पीछे पीछे रहेंगे हम लोग अपने हिसाब से ओवर्टे करके फिर उसी लेन में दुबारा आ जाएंगे इंडिकेट दे के अब छेमा पॉइंट क्या है अप्रोच और ब्रेकिंग ब्रेकिंग कहने का मतलब ही सिंपल आप लोग समझ ही गए होंगे ब्रेकिंग में हम लोग को ऐसे भी ब्रेक नहीं लगाना है कि पीछे वाली गाड़ी आपको नजदीक आ जाए हम लोग को ब्रेक वैसे ही लगाना है जैसे ब्रेक लगाना चाहिए स्लोली स्लोली यह नहीं कि हम लोग की गाड़ी 70-80 की स्पीड में है और अचानक से आप पूरा ब्रेक मार दें ऐसे नहीं कभी करना चाहिए अब साथवा पॉइंट क्या है साइड रोड टो मेंटें रोड जो में रोड होता है अब साइड रोड से जब में रोड में आते हैं वहाँ पे हम लोग को क्या देखने मिलता है कि जरूर हम लोग को लेफ साइड का जो है साइड मिरर जरूर चेक करना चाहिए कि गाड़ी किस स्पीड से आ रही है किस स्पीड से नहीं आ रही है यहाँ पे speed maintain रखना भी बहुत जरूरी है यह नहीं कि पिछली गारी 60 की speed में आ रही है और आप 10-20 की speed में जा रहे है तो speed maintain रखना बहुत जरूरी है यहाँ पे साथवा point यही indicate करता है इस चीश को लेके अब धीरे धीरे जब जब आप गाड़ी चलाएंगे तो आप धीरे धीरे समझ जाएंगे इस चीश को लेके और बस इस चीश का दूरूर्द जिया धरक है lign change एक बार में एक lign change करनी है सब Lign change एक बार में नहीं करते हैं और signal दे के INS de collect के line चेंज करनी चाहिए इस पकार आप दे की पा रहे हैं धीरे धीरे करके हम लोग lign change कर你要 emphasize signal on या गोवर्व इसे घेचे जलती हैं आगर में रोड में आप attach होते Normal mistake जो होती है छोटी मोटी उसको avoid कर देते हैं trainer बड़ी mistake मत करी गया अब आठवा point है control और vehicle अब control करना बहुत जरूरी है vehicle को अगर आपको control करना नहीं आता है vehicle को तो चलाके पिर फैदा ही नहीं है हर चीज में आपका control चाहिए मतलब की आगे पीछे सब ध्यान होना चाहिए आपका की round about में कहां से कैसे घूबना है कौन सा विकल आ रहा है कौन सा विकल नहीं आ रहा है इस इसकी proper जान करी आपको होनी चाहिए अब नवा point क्या है round about round about का बहुत ही बड़ा महत्व होता है round about का rule होता है सदा ही right side से जाना चाहिए हम लोग को round about में तो हम कभी भी left side से नहीं लेते हैं right side से ही घूम के round about का rule होता है और proper यहां से देखना पड़ता है कोई गाड़ी आ रही है की नहीं आ रही है round about में अगर कोई गाड़ी आ रही है के assignment के लिए आप जा रहे है driving test के लिए तो सदा ही एक person के साथ दूसरा student जरूर अलग बढ़ाते हैं कि ताकि एक student का अगर complete हो जाए तो साथ में दूसरा student भी साथ में बढ़ा सकते हैं हम लोग तो दूसरा student जब बढ़ाते हैं तो उस समय जो trainer होता वो जरूर कहता है आपको की गारी side में पार्क कर दीजे तो space मिलेगा तब ही आप side में पार्क करेगा और yellow जो line होती है सदा yellow line के side में ही पार्क करेगा मैंने yellow line के बीच में मत कर दिया है सदा ही yellow line निकाल के उसके बाद ही करिएगा और 10 से 12 mistake जो होती है वो जो trainer होता है वो छोड़ दे देता है अब बड़ी mistake मत करेगा छोटी छोटी mistake को तो वैसे ही छोड़ देते हैं बड़ी mistake को नहीं छोड़ते हैं तो relax हो के गारी चलाएगा अगर by chance आप fail हो जाते हैं तो कही ना कही आपकी कही ना कही गलती बड़ी हो गई होगी उस वज़ा से बाकी आप मैं ही कहूँगा कि तालिम दुबारा से जरूर आप लोग ले ले ताकि आप अपने next assignment में पास हो जाए और इसी तरह मेरे चनल देखते लिए और subscribe करते लिए कुछ पूछना तो जरूर को बड़ सेक्शन कमेंट कर दिएगा